वंदे मातरम। बहुत बेसब्री से इंतज़ार होता है। 24 सितंबर 2020 सायं आठ बजे। फेसबुक लाइव, जो कि डेली फेसबुक लाइव है, सायं आठ बजे। राम-जानकी संस्थान आरजेएस सकारात्मक भारत आंदोलन की पांचवीं वर्षगांठ के अंतर्गत आप लोगों से मिलने की ये तीसरी श्रृंखला जो है वो लगातार चल रही है। और यहाँ एक अनाउंसमेंट भी है कि एक अक्टूबर तक इसी लिंक से आप जुड़ रहे हैं, लेकिन दो अक्टूबर को जब पचासवां एपिसोड प्रसारित किया जाएगा तो उसके लिए पेज पर आपको दूसरे लिंक से जुड़ना होगा और उसको बराबर भेजा जा रहा है फेसबुक पे और आरजेएस के 19 व्हाट्सएप ग्रुप में, जहां की 25 राज्यों के सम्मानित सदस्य जुड़े हुए हैं। तो जैसा मैं कह रहा था कि आप लोगों से मिलने की काफ़ी बेसब्री होती है, एक इंतज़ार होता है, उसकी तैयारी होती है। और आज से एक नया नया सेगमेंट इसमें शुरू किया जाएगा और इसमें ये पुस्तक आप देख रहे हैं, तो ये आरजेएस फैमिली से जुड़े हुए योग से अमरत्व, डॉक्टर विनय कुमार विष्णुपुरी पीएचडी हिंदी। तो ये न केवल एक योग से अमरत्व के लेखक हैं, बल्कि ये भी बताना चाहेंगे कि ये स्वयं योगी भी हैं और इन्होंने जो किताब लिखी है तो इसी से कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं आज। बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है और आजकल इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए आप जानते हैं कि योग की बहुत ही आवश्यकता है। तो एक बार आप इस पुस्तक को देख लीजिए। इसमें कई लोगों ने अपने अपने शुभकामना संदेश दिए हैं और ये बहुत ही डॉक्टर विनय कुमार विष्णुपुरी लगातार एक्टिव रहते हैं, आरजेएस की फैमिली में भी एक्टिव रहते हैं और साथ में फेसबुक पे भी जुड़ते हैं वो जब से ये शुरू हुआ है। बल्कि जो आरजेएस के 10 वेबिनार हुए जो 30 मई से शुरू हुए थे और अभी तक 10 वेबिनार हुए हैं, उसमें ज़्यादातर में उनकी हिस्सेदारी रही है, भागीदारी रही है और बहुत ही समाज सेवी हैं। ये देखिए, वो अपना जगह जगह का फ़ोटो भी कार्यक्रमों का उन्होंने इस योग की, योग से अमरत्व इस पुस्तका में ये अवार्ड वगैरह के बारे में अपना पूरा परिचय दे दिया है उन्होंने। और ये किताब है, इसमें सबसे ख़ास बात है कि वो न केवल ये देखिए आप अनुलोम कर रहे हैं, ये देखिए स्वयं डॉक्टर विनय कुमार विष्णुपुरी जी जो इसको प्रिंसिपल भी रहे हैं कॉलेज में और लेक्चरर भी रहे हैं और स्वयं ज़िंदगी में योग को अपनाया है उन्होंने।
तो केवल लेखक ही नहीं बल्कि योगी भी हैं। तो अभी इनके बारे में बता दें, थोड़ा योग के बारे में चर्चा कर लेते हैं और कार्यक्रम का आगाज़ इसी महत्वपूर्ण पुस्तक से करते हैं, योग से अमरत्व। इसमें इन्होंने योग के बारे में भी, योग क्या है और पतंजलि ऋषि के बारे में भी इसमें डिटेल दिया हुआ है और कई तरह के आसनों के बारे में जिक्र किया हुआ है। है छोटी पुस्तिका है, लेकिन जो एक साधारण व्यक्ति को चाहिए वो इसमें ज्ञान की बातें योग से संबंधित काफ़ी कुछ दी हुई हैं। डॉक्टर विनय कुमार विष्णुपुरी जो पटना बिहार से बिलोंग करते हैं, लिखते हैं कि योग चित्तवृत्ति निरोधा, योग चित्तवृत्ति निरोधा। महर्षि पतंजलि कहते हैं कि योग से मन को संयमित यानी कि संतुलित किया जाता है, यहीं से पूरी योग प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। इसके लिए पतंजलि यम, नियम, प्रत्याहार, प्राणायाम, धारणा, ध्यान और समाधि की चर्चा करते हैं। पूरी योग क्रिया इसी पर आधारित है। इसकी सविस्तार चर्चा योग से अमरत्व में की गई है। आज पूरी दुनिया में लोग ये समझने लगे हैं पतंजलि के द्वारा बताए गए योग मार्ग से ही स्वस्थ और दीर्घायु जीवन के साथ अमरत्व की प्राप्ति हो सकती है। तो बहुत ही योग जो है जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है और कोरोना ने तो बिल्कुल इसको महत्व, अति महत्वपूर्ण बता दिया है। माना जाता है कि जो योग है उससे एक स्वाभाविक तर प्राकृतिक रूप से आप स्वस्थ होते हैं और इसमें पतंजलि के जी के बारे में भी डिटेल है और उसके बाद आसन वगैरह के बारे में भी इन्होंने कई तरह के आसन हैं उसके बारे में सुखासन, पद्मासन, सिद्धासन और समासन, पश्चिमोत्तानासन, जानुशिरासन और ब्रजासन, नाभिदर्शनासन, सर्पासन, शलभासन और तमाम तरह के शीर्षासन, जल प्रक्षालन, सर्वांगासन, हलासन, कर्ण पीड़ा नासन, द्विपाद कंधासन, तो ये सारे दिए हुए हैं। तो आज जो शुरुआत इन्होंने की है योग से अमरत्व पुस्तक की डॉक्टर विनय कुमार विष्णुपुरी, तो उसमें ओम का उच्चारण के बारे में वो लिखते हैं कि ओम ओम स्वर का उच्चारण करने हेतु यथासंभव दीर्घ श्वास खींचकर और मुंह खोलकर ओम का उच्चारण करें और तीन चौथाई श्वास के उच्चारण में व्यय करने के बाद दोनों होठों को आपस में मिलाकर म का उच्चारण करें। ओम ओम है तो क्योंकि ये योग वैसे ये कहना ज़रूरी है और सावधान करना भी ज़रूरी है कि योग जब भी आप करें तो किसी योग प्रशिक्षक के सलाह से करें और मार्गदर्शन में करें, ये बताना ज़रूर ज़रूरी होता है क्योंकि योगासन जो है वो शरीर पर दुष्प्रभाव न डाल दे। हल्का फुल्का कपालभाति वगैरह, अनुलोम विलोम ये आप कर सकते हैं, क्योंकि सांस लेना और छोड़ना है जो एक नेचुरल प्रक्रिया है। लेकिन पेट जो है उस खाली रहना चाहिए। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो टिप्स जो है वो रखना चाहिए, बहुत से लोग जानते भी हैं इस बारे में। हम ओम का उच्चारण करके एक बार हम दिखाना चाहेंगे कि हम लोग आप भी कर सकते हैं, चूँकि हम लोग लाइव जुड़े हुए हैं तो ये कार्यक्रम आपका है, आपके लिए है, आपके द्वारा है, आपके ही सजेशन से इन चीज़ों को कल अनाउंस किया गया था कि डॉक्टर विनय कुमार विष्णुपुरी जी की किताब को ये RJS फैमिली से जुड़े हुए हैं और ये फेसबुक लाइव का कंसेप्ट ही है कि हम लोग RJS फैमिली व्हाट्सएप ग्रुप में जो मैसेजेज हैं, जो जुड़ रहे हैं लोग, जो एक्टिव हैं और जो जो फेसबुक फ्रेंड्स हैं, तो उन लोगों की चीज़ों को हम लोग यहाँ साझा करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को छोटे-छोटे रूप में, क्लिप्स के रूप में, छोटी-छोटी वीडियोज़ भी, ताकि वो जानकारी हमारे कहीं ना कहीं जेहन में जाएगी। क्योंकि हम लोग सकारात्मक पत्रकारिता, सकारात्मक भारत आंदोलन की पांचवी वर्षगांठ पे ये लगातार शुरू कर रहे हैं, तो इसमें हम लोग चाहेंगे कि आप लोग जुड़ें, आप लोग दिल से जुड़ें और इसको प्रमोट करें, क्योंकि आपको अगर अच्छा माहौल चाहिए, आपको अपना शरीर स्वयं स्वस्थ रखना है, तो एक ओम के उच्चारण से ही कितना बड़ा प्रभाव पड़ सकता है उसके बारे में आप लोगों को बताते हैं। <clears throat> तो आप लोग प्रैक्टिस कीजिए, आप जहां बैठे हैं, जिस अवस्था में हैं, तो ओम के उच्चारण करने में को बहुत ही कोई ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। मुंह को गोल कर लीजिए और ओ ओम का उच्चारण करेंगे और अंत में मुंह को बंद करके म का उच्चारण करके इसको क्लोज कर देंगे। तो आइए शुरू करते हैं। सांस पहले भरना पड़ेगा फेफड़े में, आप, आप जितना सांस भर सकते हैं अपनी कैपेसिटी के हिसाब से सांस पहले भर लीजिए, वही सांस फिर म ओम के उच्चारण में छूटेगा। <clears throat> ओ जी हाँ, तो ये ओम का उच्चारण जो है अंदर की आपकी जो इंद्रियां हैं उसको जागृत करती हैं, उसको एक तरह से कैटलिस्ट का काम करती हैं, उत्प्रेरक का काम करती हैं। अब जैसे हंसी है, अगर आप स्माइल करते हैं उसमें भी आपके चेहरे का एक्सरसाइज होता है, और लेकिन आप जब हंसते हैं तो हंसने से आपके पेट भी हिलता है। आप देखते हैं कि आप जब हंसेंगे तो पेट भी हिलेगा। तो आप ये कोशिश कीजिए कि बहुत तेज़ अगर अट्टहास करेंगे तो आप कहीं रह रहे हैं तो बगल का पड़ोसी जो है उसको कुछ अलग नज़र आएगा। तो आप बिना आवाज़ निकाले हुए भी हंस सकते हैं। ये हास्य योग का भी प्रचलन जो है वो बहुत ही ज़्यादा, तो इसके साथ जुड़ा हुआ चीज़ है। तो एक बार हास्य का भी भूमिका में हम लोग आ सकते हैं। जैसे आप जहां बैठे हैं वहीं से बिना बिना आवाज़ किए, हल्की सी आवाज़ करके, और कैसे आप हंस सकते हैं उसका एक डिमॉन्स्ट्रेशन आप देख रहे हैं कि आज मैं पहले पे बैठा बैठकर करता था, लेकिन आज इसके लिए मैंने विशेष, विशेष रूप से खड़े होकर एक घंटे का ये फेसबुक लाइव होगी। इसमें आपको बता देते हैं कि कैसे हंसें। तो हंसने के लिए आप कोशिश कीजिए, आप भी कोशिश कीजिए, बिना आवाज़ निकाले कैसे हंसें हम। पहले सांस तो भरना पड़ेगा, उसी सांस से हंसना है। आप ये समझिए कि कितनी एनर्जी जो है इस हंसने में लगती है, लेकिन आपके शरीर का एक, एक एक्सरसाइज हो जाता है, तो वो पेट का भी एक्सरसाइज हो जाता है, पूरे ये मस्तिष्क जो है वो फ्रेश हो जाता है। ये केवल इस तरह की हंसी से जो किसी को ज़्यादा पता भी नहीं चलेगा, लेकिन आपका एक्सरसाइज जो है आपके साथ रहेगा फिटनेस के लिए। फिट इंडिया का आप जानते ही हैं कि आजकल भारत सरकार का भी कैंपेन चल रहा है, प्रधानमंत्री उसको लेकर जो है लाइव लोगों को जागृत कर रहे हैं। तो इसलिए ये, ये, ये बिना अट्टहास के हंस के हम जो है अपने शरीर को प्रफुल्लित कर सकते हैं, अपने दिमाग को बिल्कुल तरोताज़ा कर सकते हैं। तो इन, इसका प्रैक्टिस निश्चित।